मैं Neeraj Kumar, success mirror coaching centre में आपका स्वागत है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। लेकिन बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को अगर दबाते हैं तो आपको प्रत्येक दिन नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you. देखिए, मैं क्वेश्चन नंबर सिक्स बना रहा हूँ। यदि कोण ए बराबर कोण बी न्यून कोण हो जहाँ कॉस ए बराबर कॉस बी, कॉस ए बराबर कॉस बी, तो दिखाएँ कि कोण ए बराबर कोण बी होगा। तो देखिए कैसे बनाते हैं। पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कीजिए। ये सी, ये ए, ए बी। अब लिखना है यहाँ पे, माना के त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज खींचा जिसका जिसका कोण सी समकोण है, सी समकोण है। अब देखिए आपको बोल रहे हैं कि कोण ए और कोण बी, तो कोण ए, तो कोण ए के सामने की भुजा, अब देखिए इसको थीटा मान लेंगे, कोण ए थीटा, तो थीटा के सामने की भुजा को लंब कहते हैं, लंब। तो देखिए तो कॉस, कॉस ए, कॉस ए बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। अब देखिए आधार कितना है, थीटा के सामने की भुजा ये कितना है, 90 डिग्री, तो ये क्या हो गया, आधार हो गया, और ये लंब हो गया, और ये क्या हुआ, कर्ण। तो देखिए आधार बटे कर्ण, आधार कितना है ए सी, और कर्ण ए बी, इक्वेशन वन मान लीजिए इसको। अब देखिए फिर बोला है कॉस बी कॉस बी आधार बटे कर्ण। अब देखिए कॉस बी, अब क्या करेंगे, ये इसको थीटा बनाएंगे, मानेंगे कॉस बी। देखिए कि कॉस बी, कॉस बी क्यों माने, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कॉस बी, तो कॉस थीटा को क्या मानेंगे, बी को थीटा मानेंगे। तो देखिए यहाँ पे कॉस बी, अब देखिए ये क्या हो गया, थीटा हो गया। थीटा के सामने की भुजा को अब ये लंब हो गया, अब ये लंब हो गया, और अब ये थीटा और ये 90 डिग्री के बीच की भुजा को आधार कहते हैं, ये आधार हो गया। तो देखिए आधार, आधार कितना है, बीसी है, और कर्ण कितना है, कर्ण एसी, कर्ण एबी, सॉरी, ये इक्वेशन टू। अब देखिए प्रश्न से बोल रहा है, ये प्रश्न से कॉस ए बराबर कॉस बी, तो कॉस ए बराबर कॉस बी कर दीजिए आप लोग, कॉस ए बराबर कॉस बी। अब देखिए कि कॉस ए का मान कितना है, A C upon A B, cos B का मान B C upon A B. अब देखिए इसके हर में और इसके हर में क्या है, बराबर है, और ये क्या इक्वल है। जब ऐसा रहता है तो ये क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए ए सी बराबर बी सी, ए सी बराबर बी सी। अब देखिए ये कह रहा है, यहां से पता चल रहा है कि इसका जो साइड है, साइड क्या है, इक्वल है, बी सी और ए सी, ए सी, ए सी और बी सी क्या है, इक्वल है, क्या है, इक्वल है। अब इक्वल है तो क्या करेंगे, देखिए जब आपका साइड इक्वल है तो अपोजिट एंगल, अपोजिट एंगल भी क्या होता है, बराबर होता है। जब साइड इक्वल हो तो उसका अपोजिट एंगल भी बराबर होता है। जब साइड बराबर हो, साइड बराबर हो तो अपोजिट एंगल, अपोजिट एंगल are equal, opposite angle are equal. तो अब देख लेंगे कि जब साइड बराबर है तो अपोजिट एंगल भी इक्वल होगा। तो देखिए अपोजिट एंगल कौन है, इसके अपोजिट कौन है, ये है, और इसके अपोजिट ये है। तो लिख देंगे अतः कोण ए बराबर कोण बी, ये प्रूव्ड हो गया, कुछ नहीं है। लिखिए, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, यदि cot theta equal to seven by eight तो one plus sine theta into one minus sine theta बटे one plus cos theta into one minus cos theta का मान क्या होगा। तो देखिए हम क्या करते हैं, सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए कॉट थीटा, यहाँ पे देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं एक में वन प्लस साइन थीटा। आप लोग बोर्ड पे प्लीज ध्यान दीजिए, sine theta one plus cos theta और वन माइनस। देखिए हम कैसे इसको शॉर्ट में बनाते हैं, इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए। अब देखिए यहाँ पे प्लस है तो प्लस दीजिए, यहाँ पे माइनस दीजिए। अब देखिए कि ये फार्मूला इसका क्या होता है, A plus B into A minus B का फार्मूला होता है A square minus B square. फिर नीचे में भी वही है, देखिए ये ए है, अब प्लस बी मान लेते हैं, फिर यहाँ पे ए इसको बी मान लेते हैं, तो इसको क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर। देखिए काटेंगे नहीं, सेम नहीं, यहाँ पे साइन है, यहाँ पे कॉस है, कटेगा नहीं। तो देखिए कटे, कटेगा नहीं तो क्या होगा, ए देखिए यहाँ पे कितना है, वन है, तो यहाँ पे वन लिखेंगे, वन का स्क्वायर। यहाँ पे बी कितना है, साइन है, यहाँ पे बी कितना है, साइन है, तो यहाँ पे साइन थीटा का स्क्वायर। फिर देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या वन है तो वन का स्क्वायर, फिर यहाँ पे क्या है, कॉस है, तो कॉस का स्क्वायर, कॉस थीटा का स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे क्या है, वन का स्क्वायर वन, अब माइनस साइन थीटा का स्क्वायर तो साइन स्क्वायर थीटा बटे वन का स्क्वायर वन, वन अब माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए कि one minus sine square theta कहाँ से, देखिए एक फार्मूला आप लोग को लिख देते हैं, साइन स्क्वायर थीटा और plus cos square theta equal to one. अब देखिए आपको वन माइनस साइन करना है तो इसको कर दीजिए वन, यहाँ पे ना उसको उस साइड भेज दीजिए, तो बचा Cos square one sine square theta, तो ये कॉस स्क्वायर थीटा, अगर ये अगर one minus cos square theta हो, one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा, ये फार्मूला याद रखिए आप लोग, ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं। तो देखिए one minus sine square theta तो हो गया ये कॉस स्क्वायर थीटा, और one minus cos square theta sine square theta. अब देखिए ये जो रेशियो होता है कोस स्क्वायर थीटा बटा साइन स्क्वायर थीटा, ये होता है कॉट स्क्वायर थीटा। अब देखिए इसको लिख सकते हैं कॉट थीटा का स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे आपको पुट कीजिए, ये मान दिया हुआ, कॉट थीटा का मान दिया हुआ है सेवन बाय एट, इसका होल स्क्वायर। अब देखिए सात को दो बार पढ़िए, सत्ते उनचास, अब बट्टे अठी अठी चौंसठ, कितना आसानी वे में आंसर आ गया। लिखिए आप लोग। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू, ये बोल रहा है cot square theta, cot square theta. अब क्या करेंगे, कॉट थीटा का स्क्वायर कर देंगे तो ये कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब देखिए कॉट थीटा का मान कितना दिया हुआ है, सेवन बाय एट का स्क्वायर, ये भी कितना हो गया उनचास बटे चौंसठ। देखिए कि दूसरे तरीका से भी इसको बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पे क्या है, कॉट है, तो कॉट का फॉर्मूला क्या होता है, आधार बटे लंब। अब यहाँ से कर्ण निकालेंगे, फिर यहाँ पे साइन का मान निकाल लेंगे, फिर कोस का मान निकालेंगे, फिर इसमें पुट कर देंगे। तो ये, ये क्या थोड़ा लंबा पड़ जाता है। तो देखिए हम कैसे बनाते हैं, उसी टाइप से लंबा प्रोसेस से कॉट थीटा बराबर सेवन बाय एट। तो कॉट आपको बताए थे कि ये होता है आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। आपको आधार पता है, लंब पता है, और कर्ण नहीं पता है। कर्ण नहीं पता तो कर्ण बराबर क्या होता है, कर्ण, कर्ण क्या है, बड़ा है, बड़ा भुजा है, तो बड़ा भुजा क्या करता है, दोनों को जोड़ देता है और दोनों का स्क्वायर कर देता है। तो जोड़ देखिए, तो लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर। अब देखिए लंब, लंब यहाँ पे कितना है, एट, एट का स्क्वायर प्लस आधार सेवन का स्क्वायर, अठी अठी चौंसठ, और सात को दो बार पढ़ना है, सात गुना सात, सात सत्ते उनचास। अब देखिए नौ चार तेरह और छः चार दस एक ग्यारह, एक सौ तेरह हो गया। अब कर्ण आ गया आपको एक सौ तेरह। अब देखिए साइन थीटा निकालना है, यहाँ पे है क्या, साइन है और कॉस है, तो साइन निकालिए। साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, लंब कितना है? आठ। कर्ण कितना है? रूट अंडर एक सौ तेरह। अब देखिए कॉस थीटा आधार बटे कर्ण, आधार कितना है आपको? सेवन, और कर्ण कितना है? रूट अंडर एक सौ तेरह। अब क्या करेंगे, जो प्रश्न संख्या एक है इसमें पुट करेंगे। लिखिए, अब देखिए यहाँ पे one plus sine theta, one minus sine theta upon one plus cos theta और वन माइनस कोस थीटा। देखिए यहाँ पे कि वन प्लस साइन थीटा का मान देखिए कितना है, देखिए यहाँ पे एट अपॉन रूट अंडर एक सौ तेरह, तो रूट अंडर एक सौ तेरह। फिर देखिए यहाँ पे वन माइनस, फिर साइन का मान देखिए कितना है, एट अपॉन रूट अंडर एक सौ तेरह, यहाँ पे भी एक सौ तेरह रूट अंडर। अब देखिए वन प्लस कॉस थीटा का मान सेवन अपॉन रूट अंडर एक सौ तेरह, फिर one minus seven upon root under एक सौ तेरह। अब देखिए क्या करेंगे इसको, अब ये भी क्या हो गया, A B A B minus plus, formula फिर सेम आ गया, A square minus B square upon A square minus B square. अब देखिए तो वन वन ए के जगह पर वन है, वन का square minus eight upon root under एक सौ तेरह का स्क्वायर, फिर अपॉन ए का मान वन है तो वन का स्क्वायर माइनस बी का मान सेवन अपॉन रूट अंडर एक सौ। देखिए अब वन का स्क्वायर वन माइनस अठी अठी चौंसठ अपॉन एक सौ तेरह, स्क्वायर रूट को हटाइए, दो बार है स्क्वायर रूट, तो एक सौ तेरह अपॉन वन माइनस सत्ते उनचास अपॉन, अगर रूट पे, अब देखिए इसका एलसीएम लीजिए, एक सौ तेरह। अब देखिए यहाँ पे कुछ नहीं तो वन है, वन एक सौ तेरह माइनस चौंसठ अपॉन एक सौ तेरह माइनस उनचास अपॉन एक सौ तेरह। देखिए यहाँ पे तो ये हुआ तेरह में से चार गया नौ, दस में से छः गया चार अपॉन एक सौ तेरह। फिर यहाँ पे देखिए चौंसठ अपॉन एक सौ तेरह। देखिए यहाँ पे फोर्टी नाइन अपॉन एक सौ तेरह। अब देखिए ये क्या है, भाग में है तो भाग में इसको क्या करें, उल्टा देंगे तो गुना में आ जाएगा एक सौ तेरह अपॉन चौंसठ। एक सौ तेरह एक सौ तेरह कैंसिल, उनचास अपॉन चौंसठ। तो ये देखिए कितना बड़ा में बना, कितना बड़ा बना, लेकिन इसे जो पहले मैं बनाया था कितना आसान था। लिखिए आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर एट, यदि थ्री कोट ए बराबर फोर तो जांच कीजिए कि one minus tan square A upon one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A है या नहीं। क्या नहीं है, देखना है कि बराबर है या नहीं। तो कैसे चेक करेंगे, हमको ये देखना है कि बराबर है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे तो आपको कोट दिया हुआ है, हमको यहाँ पे क्या निकालना है, टेन निकालना है। तो टेन कैसे आएगा, तो देखिए यहाँ पे आप लोग बोर्ड पे ध्यान दीजिए, three cot A equal to four, तो cot A equal to four upon ये नीचे आ जाता है थ्री आ गया। अब देखिए आपको बताए थे कोट थीटा बराबर क्या होता है, आधार बट्टे लंब। अब देखिए आपको और भी बताए थे कि कॉट जो होता है टेन का उल्टा होता है, तो टेन ए बराबर क्या हो जाएगा, इसको उल्टा दीजिए तीन बट्टे चार, और इसको बोलते हैं लंब बट्टे आधार। अब देखिए आपको ये दिया हुआ टेन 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 आ गया। अब देखिए इसको मान लेते हैं L H S, L H S, L H S बराबर one minus tan square A upon one plus tan square A. अब देखिए कि वन माइनस टेन ए का मान कितना है, थ्री अपॉन फोर, इसका स्क्वायर स्क्वायर कीजिए upon one plus tan A के मान थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर। अब देखिए कि वन का वन माइनस थ्री का दो बार पढ़ेंगे, ऐसे नहीं कि तीन दूना छः, तीन को दो बार पढ़ना है, तीन गुना तीन तो तीन तिया नौ अपॉन चार चौके सोलह, वन प्लस तीन तिया नौ अपॉन सोलह। अब देखिए एलसीएम लीजिए सोलह, सोलह के सोलह माइनस नौ अपॉन एलसीएम सोलह, सोलह के सोलह प्लस नौ। देखिए सोलह में से नौ गया सात अपॉन सोलह, सोलह नौ पच्चीस अपॉन सोलह। अब देखिए हम इसको इधर बना रहे हैं ऊपर में, तो सेवन अपॉन सोलह। अब देखिए ये भाग में है, ये भाग में है तो इसको हम गुना में देंगे, तो गुना में देंगे तो क्या करेंगे, उल्टा देंगे, तो ये क्या आ जाएगा सोलह बाय पच्चीस, पच्चीस बाय सोलह इसको उल्टाएंगे तो पच्चीस बाय ये सोलह बाय पच्चीस, तो सोलह से सोलह कैंसिल, कितना आ गया सात बाय पच्चीस। ये हो गया इसका आंसर। लिखिए आप लोग। अब देखिए यहाँ पे आर एच एस है, आर एच एस है, ये R H S, R H S. अब आर एच एस का बात करेंगे। आर एच एस का मतलब होता है राइट हैंड साइड, राइट का मतलब दायां पक्ष, दायां पक्ष निकालना है तो निकालना क्या दायां पक्ष में, cos square A minus sine square A. अब देखिए हमको तो टेन दिया हुआ है, निकालना क्या कॉस और साइन। तो यहां से देखिए आपको लंब है पता और आधार पता है, कर्ण पता नहीं है। कर्ण पता नहीं, आपको बार बार बोल रहे हैं कर्ण क्या होता है कि कर्ण बड़ा साइड होता है, बड़ा आदमी सबको मिला जुला के रखता है। मिला जुला का मतलब दोनों को जोड़ के, दोनों को जोड़ के रखते हैं, तो जोड़ना है दोनों को, तो लंब स्क्वायर और जोड़ आधार स्क्वायर, आप याद रखिए फार्मूला, आधार स्क्वायर। लंब कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर प्लस आधार कितना है चार, तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह, तो सोलह नौ पच्चीस, अब पच्चीस का स्क्वायर रूट प्लस माइनस पाँच।
अब देखिए कि प्लस माइनस पाँच आया, आपको पता है कि साइड जो भुजा होता है कभी ऋणात्मक नहीं होता, इसीलिए हम ऋणात्मक मान नहीं लेंगे, तो लेंगे क्या, धनात्मक मान लेंगे, प्लस पाँच। अब देखिए आपको कर्ण भी पता चल गया, आधार भी पता है, लंब भी पता है। अब देखिए यहाँ से अब निकालना क्या, कॉस साइन, तो कॉस ए बराबर, कॉस ए बराबर आपको बताए थे कि आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, आधार कितना है देखिए चार, कर्ण कितना आया आपको पाँच। अब साइन निकालना है तो साइन ए लंब बटे कर्ण, ये सब का जो ट्रिक है पीछे लिखा है पिछले क्लास में, तो आप लोग वीडियो को भगा भगा के मत देखिए ताकि आप लोग समझे। और कर्ण, कर्ण कितना है, लंब बटे कर्ण, लंब आपको तीन है और कर्ण आपको पाँच आया। अब देखिए अब प्रश्न से cos square A minus sine square A, तो कॉस ए का मान देखिए कितना है, चार बटे पाँच, इसका क्या है स्क्वायर है, तो स्क्वायर कीजिए, माइनस है माइनस दीजिए, साइन ए का मान तीन बटे पाँच, इसका भी स्क्वायर है स्क्वायर दीजिए, चार चौके सोलह बटे पच्चीस पच्चीस माइनस तीन तिया नौ बटे पच्चीस, पच्चीस का एलसीएम पच्चीस। जब नीचे में इसका हर समान हो तो देखिए बीच में क्या है, माइनस है, तो घटा दीजिए, सोलह माइनस नौ, तो सोलह में से नौ गया सात बटे पच्चीस। देखिए जो इसका आर एच एस आया था कितना आया था, सात बटे पच्चीस। अब ये कितना आ गया, ये भी सात बटे पच्चीस आ गया एल एच एस, और ये भी सात बटे पच्चीस आ गया। अब देखिए क्या है, ये एल एच एस बराबर आर एच एस है, ये क्या है बराबर है, तो क्या लिख देंगे कि बराबर है। ये बोला कि बराबर है या नहीं है, तो क्या है बराबर है, यही प्रूफ करने के लिए बोल रहा था। इसको यहाँ से इसको लाइन फाड़ दीजिए क्योंकि आप लोग को पता नहीं चलेगा। फिर ये अलग बनाए, पहले ये बनाए, उसके बाद ये बनाए, उसके बाद ये बनाए, तो आप लोग लिखिए इसको।
क्वेश्चन नंबर नाइन, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर वन बाय रूट थ्री तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। एक में देखिए sine A into cos C plus cos A into sine C. अब देखिए डिपेंड कर रहा है कि यहाँ पे इसका थीटा क्या है, थीटा ए है और इसका थीटा क्या है, सी है, इसका भी थीटा क्या है, ए है और इसका थीटा क्या है, सी है। अब डिपेंड कर रहा है कि थीटा पे, आपको बोले थे कि जैसे जैसे थीटा बदलेगा उसी प्रकार से लंब भी बदलेगा। देखिए यहाँ पे कॉस ए है और यहाँ पे कॉस सी है, मतलब इसका एंगल क्या है, ए है और इसका एंगल सी है, इसका एंगल ए है और इसका एंगल सी है, तो दो एंगल है ए और सी। तो देखिए यहाँ पे आपको समझना होगा त्रिभुज से, त्रिभुज बनाते हैं, त्रिभुज से आप लोग समझिए। जब भी आप त्रिकोणमिति बनाएंगे तो फिगर समकोण त्रिभुज का ही बात करेंगे। अब देखिए त्रिभुज ए बी सी में कोण बी समकोण है तो हम बी मान लेंगे इसको। अब किसी को भी ए कर दीजिए और इसको सी कर दीजिए, ये फिक्स है बी 90 डिग्री। अब देखिए कि दो फिगर बनाते हैं आप लोग, देखिए बोर्ड पे। अब इसको भी हम बी मानते हैं, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। अब देखिए इसको हम सी माने, इसको ए माने, दो फिगर बनाए, दोनों को ध्यान से देखना है। अब देखिए टेन ए, टेन ए बराबर वन बाय रूट थ्री, तो देखिए तो ये क्या है, टेन, टेन ए बराबर वन बाय रूट थ्री, तो टेन ए लंब बटे आधार। अब देखिए लंब और आधार, हम ए को थीटा मानेंगे यहाँ पे, क्यों ए को थीटा मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे टेन ए है, ए को थीटा मानेंगे तो थीटा के सामने की भुजा को लंब कहते हैं, क्या कहते हैं, लंब। अब देखिए लंब कितना है आपको, लंब का मान कितना है, एक है, तो यहाँ पे लंब बराबर एक। अब देखिए यहाँ पे आधार, आधार कितना है, रूट थ्री है, तो देखिए 90 डिग्री, 90 डिग्री और थीटा के बीच की भुजा जो ये है, ये कितना है, रूट थ्री है, ये कितना है, रूट थ्री है, और इसको बोलते हैं आधार। अब देखिए सेम सेम मान यहाँ पे रखेंगे, इसको हम रूट थ्री बोल देंगे और इसको बोल देंगे ये लंब। अब देखिए लंब कितना है, वन है। अब डिपेंड कर रहा है कि यहाँ पे ए का तो एंगल बताए, एंगल फिगर बनाए। अब देखिए सी का बनाना है, तो अब क्या करेंगे, सी को थीटा मान लेंगे। सी को थीटा मान लेंगे तो थीटा के सामने की भुजा को इसको लंब बोलेंगे, और 90 डिग्री, 90 डिग्री और थीटा के बीच की भुजा को आधार कहेंगे, और जो बचा 90 डिग्री के सामने की भुजा को कर्ण कहते हैं, और ये देखिए 90 डिग्री के सामने की भुजा को कर्ण कहते हैं। अब देखिए अब हमको निकालना है, जब साइन ए या कॉस ए का बात करेंगे तो इस फिगर से निकाल लेंगे, और कॉस सी या साइन सी का बात करेंगे तो फिगर इसी से निकालेंगे। तो अब देखिए टेन ए लंबटे आधार, तो हमको पता नहीं है कर्ण, तो कर्ण निकालेंगे। तो देखिए कर्ण बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर अजोर आधार स्क्वायर। अब देखिए लंब कितना है, वन, वन का स्क्वायर, आधार कितना है, रूट थ्री, वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर रहे तो रूट हट जाता है, तो बचा कितना, तीन, तो तीन एक चार, चार का रूट दो। अब देखिए आपको बोले थे अगर फिगर एक ही हो, फिगर एक ही हो, ये भी फिगर है, ये भी फिगर है, फिगर तो सेम है, अंक भी सेम है, लेकिन आधार और लंब अलग-अलग है। आधार और लंब अलग-अलग रहे, फिगर सेम रहे तो कर्ण कभी बदलेगा नहीं। अब देखिए कि अगर यहाँ पे लंब रूट थ्री है और आधार वन है, कर्ण तो सेम होगा, इसका भी कर्ण कितना होगा, दो। लिखिए कर्ण बराबर कितना होगा, लंब स्क्वायर तीन और प्लस एक चार, चार का स्क्वायर रूट दो, इसका भी कितना होगा, दो होगा। अब देखिए यहाँ पे समझने वाली बात है, जब आपको बोलेंगे साइन ए, तो साइन ए का बात करेंगे तो साइन ए से निकाल लेंगे। तो देखिए हम साइन निकालते हैं, साइन ए, साइन ए बराबर क्या फार्मूला होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो देखिए लंब बटे कर्ण। लंब कितना है? वन। कर्ण कितना है? टू। साइन ए निकाले। अब साइन ए है यहाँ पे, साइन ए, अब इसमें कॉस ए है तो कॉस ए भी निकालिए। फिगर वन से कॉस ए बराबर आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। आधार देखिए इसी में रूट थ्री और कर्ण कितना है? टू। अब देखिए फिगर टू में, फिगर टू का बात क्यों कर रहे हैं? यहाँ पे बोल रहा है कॉस सी, देखिए इधर बोर्ड पे कॉस सी, तो हम फिगर टू का बात करें। क्यों कॉस सी? क्योंकि यहाँ पे थीटा क्या है? सी है, एंगल इसका सी है, इसीलिए हम फिगर दो का बात करेंगे। तो कॉस सी, कॉस सी बराबर आधार बटे कर्ण, आधार बटे आधार कितना है इसमें देखिए वन है, और कर्ण कितना आया? टू। और देखिए अब बोला कॉस सी निकाले, अब साइन सी, साइन सी का लंब बटे कर्ण। अब लंब कितना है इसमें रूट थ्री, और कर्ण कितना है? टू है। लिखिए आप लोग। देखिए अब यहाँ पे पुट करना है वैल्यू को एक में साइन ए, तो साइन ए का मान देखिए कितना है one by two, one by two. यहाँ पे इंटू का मतलब होता है गुना। कॉस सी, कॉस सी का मान देखिए कितना है, कॉस सी का मान भी वन बाय टू प्लस, बीच में प्लस है प्लस दीजिए। कॉस ए का मान देखिए root three by two into sine C का मान देखिए यहाँ पे रूट थ्री बाय टू। अब देखिए वन गुना वन वन, दो गुना दो चार, रूट थ्री गुना रूट थ्री, तो रूट थ्री गुना रूट थ्री थ्री अपॉन दो गुना दो चार। अब देखिए जब बोले थे कि इसके हर समान हो तो इसका क्या आ गया एलसीएम चार होगा। जब हर समान हो तो देखिए बीच में क्या है, बीच में क्या है प्लस है, तो ऊपर वाले को प्लस कर दीजिए, तो वन प्लस थ्री, तो थ्री प्लस वन चार अपॉन चार कैंसिल होके आ गया वन, इसका आंसर आ गया वन। लिखिए आप लोग। अब देखिए यहाँ पे कॉस ए है, कॉस ए का मान पुट कीजिए रूट थ्री बाई टू, into cos C, cos C कितना है देखिए one by two minus sine A कितना है one by two into sine C का मान कितना है रूट थ्री बाय टू। देखिए यहाँ पे root three into one root three two into two four minus one into root three root three two into two four. अब देखिए यहाँ पे क्या है, प्लस है और यहाँ पे माइनस है और सेम संख्या है। जब संख्या सेम हो और चिन्ह अपोजिट हो, मतलब चिन्ह विपरीत हो, तो ये कट जाता है। तो कट के कितना बचा यहाँ पे जीरो। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, P R plus Q R equal to twenty five centimetre और P Q equal to five centimetre है, साइन पी कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे देखिए ये बोला त्रिभुज पी क्यू आर, तो त्रिभुज हमको पी क्यू आर बनाना है, ध्यान दीजिए बोर्ड पे। लेकिन यहाँ पे एक बात आपको ध्यान देना है कि कह रहा है क्यू समकोण है, समकोण का मतलब 90 डिग्री, इसको हम क्यू मान लेंगे। अब यहाँ पे, यहाँ पे पी दीजिए या यहाँ पर आर दीजिए, यहाँ, यहाँ पर पी दीजिए, यहाँ पर आर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पी आर। अब देखिए कि बोल रहा है तो पी क्यू का मान पाँच सेंटीमीटर है, तो पी से क्यू के बीच की दूरी पाँच सेंटीमीटर है। और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है P R, P R plus Q R equal to पच्चीस सेंटीमीटर। अब देखिए हमको निकालना है, यहाँ पे क्यू आर निकाल लीजिए यहाँ से, तो क्यू आर इक्वल टू पच्चीस सेंटीमीटर माइनस पी आर। अब देखिए क्यू आर यहाँ पे कितना है, पच्चीस, पच्चीस माइनस पी आर, P R. अब देखिए, अब ये बोल रहा है कि कॉस पी, टेन पी और साइन पी, मतलब इसका जो एंगल है जिसको थीटा कहते हैं, थीटा कितना है, पी है, थीटा ये पी है, तो थीटा के सामने की भुजा को लंब कहते हैं। देखिए समझिए यहाँ पर आप लोग, लंब कहते हैं। 90 डिग्री के सामने की भुजा को कर्ण कहते हैं और थीटा और 90 डिग्री के बीच की भुजा को आधार कहते हैं। अब देखिए आपको आधार पता है, लंब पता है, कर्ण पता नहीं है, तो हम कर्ण निकालेंगे यहाँ से। तो कर्ण बराबर, कर्ण बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पे लंब कितना है, लंब कितना है 25 माइनस पी आर का होल स्क्वायर प्लस आधार कितना है 5, कर्ण कितना है पी आर, कर्ण जो है पी से आर के बीच की दूरी को कर्ण कहते हैं, तो ये हो गया पी आर। अब देखिए यहाँ पे स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट को हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। तो दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर हम पाते हैं कि, हम पाते हैं कि हाँ, हम पाते दोनों तरफ पर वर्ग करने पर हम पाते हैं कि, तो देखिए दोनों तरफ वर्ग कीजिएगा तो जैसे ही इसको वर्ग करेंगे इसका वर्ग क्या होगा, ये रूट हट जाएगा, तो 25 माइनस पी आर का स्क्वायर प्लस पच्चीस पच्चीस, तो पी आर स्क्वायर, अब देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर ए स्क्वायर, तो 25 का स्क्वायर माइनस टू ए, एक जगह पर 25 इंटू बी, बी का जगह पर P R plus P R का स्क्वायर प्लस 25।
अब देखिए P R square equal to पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस माइनस पच्चीस दूना पचास P R plus P R का स्क्वायर प्लस पच्चीस। अब देखिए यहाँ पे P R square, P R square equal to छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस प्लस पच्चीस। कितना हो गया यहाँ पे, तो छः सौ पच्चीस प्लस पच्चीस कितना हो गया, छः सौ पचास माइनस पचास P R plus P R square. अब देखिए क्या करेंगे, पी आर स्क्वायर ये जो प्लस पी आर स्क्वायर इसको इस साइड लाइए, तो P R square equal to छः सौ पचास माइनस पचास पी आर, ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया, इक्वल टू जीरो। छः सौ पचास माइनस पचास पी आर, अब देखिए पी आर को इधर कीजिए तो माइनस से क्या हो जाएगा, प्लस पचास पी आर इक्वल टू छः सौ पचास, पी आर इक्वल टू छः सौ पचास अपॉन पचास, कितना हो गया, तेरह पच्चे पैंसठ, तो तेरह, तो पी आर का मान आ गया पी आर तेरह सेंटीमीटर। अब देखिए पी आर का जब मान तेरह सेंटीमीटर आ गया, लिखिए आप लोग पहले क्यू आर इक्वल टू पच्चीस माइनस पी आर। अब देखिए पच्चीस पी आर का मान आपको कितना आया, तेरह, तो माइनस तेरह, तो कितना आ गया बारह, तो क्यू आर आ गया बारह सेंटीमीटर। अब देखिए ये आ गया आपको पच्चीस माइनस पी आर बारह सेंटीमीटर, और देखिए जो पी आर का मान है तेरह सेंटीमीटर, तो कर्ण भी आ गया तेरह सेंटीमीटर। अब देखिए आपको आधार पता चल गया, लंब पता चल गया, कर्ण पता चल गया। आप लोग लिखे। अब देखिए प्रश्न से बोल रहा है साइन पी, तो साइन पी लंब बटे कर्ण, लंब कितना है देखिए अब, लंब बारह, कर्ण कितना है तेरह सेंटीमीटर। अब देखिए कॉस पी का रहा है, कॉस पी आधार बटे कर्ण, आधार कितना है पाँच सेंटीमीटर और कर्ण कितना है तेरह। टेन पी, टेन पी लंब बटे आधार, लंब कितना है बारह, आधार कितना है पाँच। लिखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर अलेवन, बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो देखिए एक में कह रहा है टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। तो देखिए हम क्या करते हैं, एक राइट हैंड ट्रायंगल बनाते हैं और उसे हम बताते हैं कि के सही है या गलत। देखिए यहाँ पे कह रहा है टेन ए, तो मान लेते हैं हम इसको ये ए है, ए और ये बी और ये सी। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एंगल ए कह रहा है, तो इसको मान लेते हैं तीन, इसको चार और इसको कितना मान लेंगे पाँच। अब देखिए पाँच क्यों माने हम, आपको समझना है यहाँ पे कि तीन का स्क्वायर और चार का स्क्वायर कितना होता है, ये कर्ण है, कर्ण बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो तीन या नौ प्लस चार चौके सोलह, सोलह ना पच्चीस, तो पाँच आया। तो अब चेक करना है क्या, देखिए यहाँ पे टेन ए, टेन ए बराबर लंब बटे आधार, तो लंब कितना है तीन अपॉन चार, और देखिए लंब कितना है टेन ए बी सी, आधार ए सी। अब देखिए कह रहा टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, क्या टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है? देखिए यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे तीन है और ये चार है। अब तीन और चार का रेशियो देखिए, तीन और चार, इसका जब स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, कितना आएगा पाँच आएगा। तो पाँच आएगा क्या, ये तीन और चार कितना आना चाहिए, पाँच आना चाहिए। और ये कितना आ रहा है वन से, क्या आ रहा है वन से कम आ रहा है, ये वन से कम आ रहा है, तो क्या इसके लिए सत्य है? सत्य क्या सत्य है? नहीं है। तो ये टेन ए का मान यहाँ पे आना चाहिए एक से बारह, एक से बारह, इसका रेशियो देखिए तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह, सोलह ना पच्चीस, तो कितना आना चाहिए? बारह आना चाहिए, पाँच आना चाहिए। लेकिन यहाँ पर पाँच जो है तो क्या है, एक से बड़ा होना चाहिए इसको, लेकिन वन से क्या ये छोटा मान दे रहा है। तो देखिए टेन ए का मान, ऐसे भी आप एक वैल्यू ले लीजिए टेन का, टेन ए, ए का मान जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे। अब देखिए यहाँ पे टेन जीरो कितना होता है, जीरो होता है, ये कितना होता है वन बाय टेन तीस, रूट थ्री, ये कितना होता है वन होता है, ये कितना होता है रूट थ्री बाय टू होता है, नहीं root three by two root three होता है, और टेन नाइन्टी डिग्री अपरिभाषित। देखिए कह रहा है कि अपरिभाषित का मतलब होता है कि वन से बहुत बड़ा, लेकिन ये कह रहा है वन से कम होगा, इसका कहना गलत है। और देखिए ये राइट एंगल ट्रायंगल को भी फॉलो नहीं कर रहा है, अगर फॉलो करता तो इसका मान वन से बड़ा आता तो, तो सही था, अन्यथा ये गलत है। तो ये क्या है, असत्य है, असत्य है। लिखिए, देखिए यहाँ पे थोड़ा मिस हो गया इसको चित्र बनाने में थोड़ा यहाँ पे, इसके लिए सॉरी। फिर से आप लोग फिगर को देखिए एक बार, यहाँ पे तीन दीजिए और यहाँ पे चार दीजिए, यहाँ मिस हो गया, सही कर लीजिए आप लोग। तो देखिए यहाँ पे ये थीटा के सामने की भुजा को लंब, यहाँ पे कितना देंगे लंब, चार अपॉन तीन। अब देखिए यहाँ पे चार, तीन, चार में क्या करें, तीन से भाग देंगे तो इसका मान कितना होगा, वन से बड़ा होगा। क्या होगा, वन से बड़ा होगा। जब वन से बड़ा होगा <clears throat> तो ये मान असत्य है, जबकि ये कह रहा है वन से कम होना चाहिए, वन से कम होना चाहिए, लेकिन ये वन से बड़ा आ रहा है। देखिए कितना आएगा, अपॉन थ्री, मतलब वन पॉइंट कुछ आ रहा है, लेकिन वन से तो कम नहीं है, वन से बड़ा है। ऐसे भी देखिए टेन जीरो। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए का मान बारह बटे पाँच है। आपको पता होना चाहिए इसका क्या होता है, सेक कर्ण बटे आधार।
कर्ण बटे आधार। कोण ए के किसी मान के लिए पता होना चाहिए कि कर्ण हमेशा आधार से बड़ा होता है, आधार से भी और लंब से भी बड़ा होता है। तो यहाँ पे क्या है, कर्ण यहाँ पे बारह है और आधार क्या है, पाँच है। तो यहाँ पे ये क्या है, ये कथन सत्य है। कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए का मान बारह बट्टे पाँच होता है, होता है। और ये कथन सत्य भी है। सत्य कैसे है? जो कर्ण है इसका बारह है और आधार क्या है, पाँच है। कर्ण हमेशा दोनों भुजा से बड़ा होता है। तो लिखेंगे कर्ण हमेशा आधार से बड़ा बड़ा होता है, बड़ा होता है। और ये जो ऐसा है, अतः ये कथन सत्य है। सत्य क्यों है? क्योंकि आधार से कर्ण बड़ा है, इसीलिए। देखिए आप लोग, अब देखिए कॉस ए, कॉस ए कोण ए के लिए, कोण ए के लिए कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। नहीं, ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि कोण ए के लिए हम कोसाइन लिखते हैं, को साइन होना चाहिए, कोसेकेंट नहीं होना चाहिए, इसीलिए ये कथन क्या है, असत्य है। लिखिए आप लोग, अगर यहाँ पे ऐसा रहता कि सेकेंड सेक कोण ए के लिए कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है, तब यहाँ पे सही होता, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कोस, तो कोस कभी कोसेकेंट के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, कॉट ए, कॉट और ए का गुणनफल होता है, तो ये ऐसा नहीं होता है, असत्य है। तो कैसे? कॉट ए एक संकेत है, कॉट ए को ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे रूप में लिख सकते हैं, यह कोट और ए का गुणनफल नहीं है, कोट जो है ए का गुणनफल नहीं है, सिंपल सा समझिए इसे। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है किसी भी कोण थीटा के लिए साइन थीटा बराबर चार बट्टे तीन। तो ये क्या कर सत्य है या असत्य है? आपको बताए हैं जब त्रिकोणमिति का बात करेंगे तो उसमें हम राइट एंगल ट्रायंगल का बात करेंगे, मतलब समकोण त्रिभुज का। समकोण त्रिभुज में आपको पता होना चाहिए कि कर्ण हमेशा दोनों भुजा से बड़ा होता है, दोनों भुजा से बड़ा होता है, तो इसको बड़ा होना चाहिए, इसको बड़ा होना चाहिए। अब देखिए कि बड़ा होना चाहिए तो साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण। तो देखिए लंब कितना है, थीटा के सामने की भुजा को लंब कहते हैं, तो ए बी कितना है लंब, बीसी, बीसी अपॉन कर्ण ए सी, इसको बड़ा होना चाहिए। अब देखिए कि बी सी इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए ऐसे करके, ग्रेटर देन ए सी। अब देखिए कि ए सी क्या है, ये जो बी सी है आपको आधार है, और ये क्या है, ए सी कर्ण है। आपको बोले हैं कि पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण हमेशा बड़ा होता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, कर्ण छोटा है, छोटा है तो इसीलिए ये क्या है, असत्य है। देखिए बीसी का मान कितना है, बीसी का मान यहाँ पे चार है और कर्ण, कर्ण का मान तीन है, जो कि ये गलत है। कर्ण को बड़ा होना चाहिए। कंडीशन अगर यहाँ पर ऐसा होता, ऐसा होता, ये कर्ण बड़ा रहता किससे, आधार से या लंब से, तब तो ये सही था, लेकिन ऐसा नहीं है, इसीलिए ये कथन क्या है, असत्य है। ये कथन असत्य है। लिखिए आप लोग।